Hi everyone, welcome to my class, आज की इस क्लास में मैं आपको U की मात्रा वाले शब्दो और बाक्यों को पढ़ना सिखाऊंगी इसे U या बड़ा U भी कहते हैं, इससे आपने पढ़ा होगा U से U जो बड़ा U है इसलिए इसकी जो U की आवाज आएगी ये थोड़ी सी बड़ी आएगी ठीक है तो जब इसकी मात्रा भी किसी वेंजन पे लगेगी तो उसके साथ जो U की आवाज जुड़ेगी वो थोड़ा सा बड़ी होगी छोटी U में वो आवाज छोटी होती है और बड़े U की मात्रा में U की आवाज जो है बड़ी होती है इसकी मात्रा अक्षर के नीचे कुछ इस तरह से देखी लगाए जाती है राउंड करके ऐसे दाई तरफ या राइट हैंड साइड में इस तरह से खीच देते हैं तो जब किसी भी वेंजन पर इसकी मात्रा लग गई मतलब की अब उसकी आवाज के साथ उकी आवाज जुड़ गई है जैसे काप अगर आप मात्रा लगाए तो अब आप उसे क्या बोलेंगे कुछ खा के साथ लेकाएंगे तो खुछ उकी आवाज थोड़ी सी देखी लंबी आरी खुछ छोटी उकी मात्रा जब लगाते हैं तो उसकी आवाज उकी आवाज छोटी सी आती कुछ गुछ बड़ ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं देखे यह क्या बोलेंगे यह फा पे उ की मातरा है और ला फूल ला फूल मा यूरा मयूर ठीक है तो पहले जो है आप चोटे-चोटे शब्दों को पढ़िए फिर थोड़ा बड़े शब्दों को भी पढ़ना सीखेंगे पहले जो भी अक् मातरा के साथ डायरेक्ट पढ़ेंगे अलग-अलग नहीं जैसे अब जहा है यह जहापे उ की मातरा है तो आप इसको सीधे जू पढ़नें फा पे उ की मातरा है तो पोई मा मा पे मू पूः फू बू लू देखिए उ कि हावास जोड़के बोल रहें तो चलिए शुरू कर पूट पूट बूट लूट शूट अलू अब यह देखे आ की मात्रा के साथ उकी मात्रा ठीक है तो अब जिस वेंज़न पर आ की मात्रा है हम उसको पढ़ेंगे और फिर दोनों मतलब मात्रा को अलग-अलग पढ़ेंगे और फिर हम जोड़के देखेंगे क्या शब्द बना है जैसे यह है का कह आ की मात्रा है तो अब आ की आवाज इसमें जुड़ेगी तो क से यह क्या हो जाएगा का अल्ला से यह क्या हो जाएगा लू क्योंकि इस पर उ की मात्रा है तो क्या हो गया शब्द क्या बना का लू का तालू, भालू, भालू, शालू, कपूर, कसूर, खजूर, जरूर, हजूर, चूरान, चूरन, पूरान, पूरन, पूनामा, पूनम मूराता, मूरत सूराता, सूरत ठीक है, कुछ बड़े शब्द हैं, उनको भी पढ़ते हैं का रा, अलग-अलग देखे का रा, कर वा तूता, तूत, कर तूत शाह, तूता, शाहा क्या हुआ शेह, तूत, शेह तूत माजा, मज, बूता, बूत, मजबूत रा, ज, देखे, रा पे आ की मात्रा है तो इसको र नहीं पढ़ेंगे, वलकि क्या पढ़ेंगे रा, राजा, राज, पूता, पूत राजपूत, चूरा, चू, चूरा, चूर मिला के क्या शब्द बनेगा, चूर, चूर भारा, भर, पूरा, पूर, भरपूर माजा, मज, दूरा, दूर, मजदूर माजा, मज, बूरा, बूर, मजबूर करतूत, शेहतूत, मजबूत, राजपूत चूर, चूर, भरपूर, मजदूर, मजबूर ठीक है अब को छोटे छोटे वाक्यों को पढ़ते हैं बोल कर पढ़िए और समझे आशू आशू उठा उठ सूराजा सूरज निकाला निकल आया आशू उठ सूरज निकल आया मी नू देखिए बड़ी ए की मात्रा बड़े उ की मात्रा दोनों ही बड़ा लेंगे मी नू आब अब तू भी उठ पूनम कूड़ा उठा कारा कर पूनम कूड़ा उठा कर कूड़ा घारा घर कूड़ा घर ताका तक जा यहां खड़ी पाई है मतलब की एक वाक पूरा हो गया आशू दूरा दूर ताका तक गूम कर आशू दूर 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 तक गूम कर जला जला कपूर्व धूप जला आशु दूधा दूध पी तथा तथा पूरी पूरी खा आशु दूध पी तथा पूरी खा सूटा सूट पहना कारा पहन कर आलू मूली कचालू तरबूज व खरबूज यहां पे जा तो तरबूज हुआ यहां पे जा आकी मातरा तो खरबूज ला आलू मूली कचालू तरबूज व खरबूज ला पूनम आलू व कचालू की चाट बना पूनम आलू व कचालू की चाट बना तारा बूजा तर्बूजवा खारा बूजा खर्बूजा देखे तर्बूजवा खर्बूजा भी मिला भी एकी मात्रा है बड़ी एकी मात्रा और ये छोटी की मात्रा है मिला भी मिला मूली की सलादा सलाद खूबा खूब खा मूली की सलाद खूब खा तो अलग-अलग पढ़ करके हम पहले समझेंगे और फिर मिला करके देखेंगे चीनू बाहरा बाहर सरजू मदारी आया साथ साथ कालू भालू भी लाया मदारी मदारी दमरू बजा रहा था सरजू दमरू बजा कर गुन गुनाया भालू खूब नाचा कूदा सभी बालक खूब खुश हुएं देखें भालू खूब नाचा कूदा सभी बालक खूब खुश हुएं अब खुश हुएं देखें यहां पे बड़ी उकी खापे मातरा है तो इसे खूब बोले और यहां पे छोटी उकी मातरा तो को अंतर समझ में आ तो क्या होगा खूब और यह खुश हो यह खूब तो यह हो गया उकी मातरा एक नेक्स क्लास में मैं इसके इसस यह बन्या शब्द। और वाग्चियों को भी आपको लिखना सिखाऊंगी आई होप कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें बाइ